इज लू वलकम टू माय चैनल तीज टू एज तो आज हम शेंगे कि Excel में सम प्रॉडक्ट फॉर्म्ले को कैसे यूज किया जाता है सम प्रॉडक्ट का मतलब क्या है उसका सिंटेक्स कैसे लिखा जाता है normal formula use कैसे किया जाता है और condition के साफ formula कैसे use किया जाता है, हम इन 3 topic पे आज काम करएगे So, अपने data की तरफ चलते हैं तो जिसा कि आप देख रहे हैं कि हम अपने data पे आज चुके हैं तो देखिए मैं data समझाने से बहुँआ आपको को यह बता दू कि साम प्रोड़क्ट करता क्या है तो देखे सब से पर आप देख रहे हैं हिंदी में लिखा है कि साम प्रोड़क्ट किसी भी दो दो से ज्यादा कर्सपॉंडिंग डेलिउस को मिल्टिप्लाय करके उनका स्टोटल सम देता है ठीक है और इसमें हम 30 रेंस भी सकता है यह इसकी लिमिटेशन है 30 जदा हम इसमें नहीं दे सकते हैं अब देखे मैं आपको अपना डेटा समझाता हूं मीचे मैंने कुछ फ्रूट्स के नाम लिखे हुए है एपल मैंगो पाइनेपल बनाना और यह मैंने नाम रिपीट भी कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं उसके बाद कॉंटिटी लिखे है है पाँच मैंने एपल की चान मैंगो की पाइनपल की डो बनाना की 6 उसी उनीके से प्रैस लिखा है मैंने entscheiden पर पिस हम यहां पर पता करना है कि जितनी भी हमने product खरीद है हमने total cost कितने हुई है ठीक है तो normal ही लोग क्या करते है equal to करते है quantity select करते है multiply करते है price से enter मारा उसको निचे तक drag कर गया अब मारी सारी cost निकल आ गई है ठीक है अब इसके बाद यहां पर sum लिखेंगे और यह पूरा row select कर लेंगे और enter कर देंगे तो देखिए 794 answer आया है देखिए मारा answer सही आगया मगर एक lengthy process है हमें इसमें दो formula यूज़ करने के ज़रत पड़ी मगर अगर हम यह ऐसी ज़रा पर sum product formula यूज़ करना चाहिए तो देखिए some product कितनी easily आपको एक ही बारी में सही correct answer देदेगा तो देखते हैं इसका syntax कैसे लिखते हैं equal to sum product इस bracket open हो गया array one देखिए array होता क्या है array होता है set of data ओकी और हमारा जोहाँ पर array पहला है वो हमें quantity को लेंगे क्योंकि हमें quantity को pricing दो करना है अब array two हमारी है price हम price को भी select कर लेंगे तो देखिए d5 से d12 हमारी quantity होई और e5 से e12 price हमने bracket करका enter करा और 784 हमारा पहले भी answer आड़ता मगर यहाँ पे हमें सिर्फ एक ही formula का use करना पड़ा और answer आगे तो यह तो sum product अब दूसरा question है कि calculate total cost of each product हमें यहाँ पे हर एक fruit के लिए एक अलगला cost निकाले है कि हमने किसी particular fruit पे कितना खर्चा कर रहा है तो देखिए हम लिए यह equal to sum product bracket open और देखिए हम एक और bracket देदेगी तो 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 मैं यह condition डालनी है अब देखिए fruit को हम select कर लेंगे सारे क्योंकि हमें fruit को match कराना है और हमसे fix भी कर देए effort press करके क्योंकि यह range select करनी पड़ेगी क्योंकि यह सबके लिए same है बनाना apple mango सबके लिए range fix रहेगी equal to अब हमें देखिए इस range बे यह fruit का नाम मिले ठीक है यह multiply हो जाए तो हमने h9 ले दिए और bracket 1 फिर into into में क्या करना है quantity और price तो हम quantity को select करेंगे इसको भी fix कर देए क्योंकि यह भी same रहेगा सबके लिए जहां पे भी हमको fruits की range बे यह वाले fruits के नाम मिले आपे उसको quantity price into हो जाए enter मरेंगे और देखिए 276 मिल गया इसको बिंचे देख कर देता हूं अब देखिए हमारे सारे answer आ गए है किसी particular fruit पे हमने कितना कर जगरा है वो हमें मिल चुगा है ठीक है apple mango बना पाइनेपल के लिए so आज का topic हमारा यहीं पे खताम होता है I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको अच्छी लगिए तो प्लीज मेरे चैनल को subscribe कीजिए और मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा share कीजिए अपने FB account पे अपने YouTube जहां भी आपका account है जिससे और ज्यादा मेरी वीडियो लोगों के पास जा सके और वो Excel को अच्छी तरीकी से सीख पाए so bye take care and please stay tune with me